नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BookPillow यूट्यूब चैनल पर, जहां पे आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी बुक समरीज जो personal finance, stock market and investment के ऊपर बेस्ड होती है। आज मैं जिस बुक की समरी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो one of my favourite book है, जिसका नाम है everyday millionaires, how ordinary people build extraordinary wealth and how you can do it too, जिसे लिखा है Chris Hogan ने। इस बुक में यह बताया गया है कि आम आदमी कैसे कुछ स्पेसिफिक स्ट्रैटेजीज एंड माइंडसेट को फॉलो करके पैसों को ग्रो कर सकता है और लॉन्ग टर्म तक वेल्थ क्रिएट कर सकता है। Chris Hogan एक बेस्ट सेलिंग ऑथर है, स्पीकर है और फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं, जो पहले डेव रैमसी के साथ कई सालों तक काम किया है। डेव रैमसी एक वेल नोन फाइनेंशियल एक्सपर्ट है अमेरिका में, जिन्होंने the total money makeover book लिखा है और साथ ही साथ ये एक रेडियो शो के होस्ट भी हैं जो फाइनेंशियल बेस्ड रेडियो शो है। इस बुक में Chris Hogan ने 10,000 American millionaires के ऊपर detail research, study and analysis की है और हमें एक स्टेप बाय स्टेप मेथड से ये सिखाया है कि हम कैसे उन millionaires की हैबिट्स एंड माइंडसेट को अपनी जिंदगी में अपनाकर पैसों को अट्रैक्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ हम फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस अचीव कर सकते हैं। स्ट्रैटेजी नंबर वन है self belief, the super power for wealth creation. Roger Bannister एक ब्रिटिश एथलीट थे जो डिस्टेंस रनिंग में पार्टिसिपेट करते थे। जिस वक्त वो एक एथलीट थे उस वक्त किसी ने भी फोर मिनट माइल का चैलेंज कंप्लीट नहीं किया था। Basically four minute mile challenge में आपको एक माइल भागना होता है जो कि अप्रोक्सीमेटली 1.6 किलोमीटर है, उसे आपको कवर करना है चार मिनट के अंदर। लेकिन सिक्स्थ मई 1954 में वो पहले मिड डिस्टेंस एथलीट बने जिन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया था थ्री मिनट्स 59 सेकंड्स में। और कमाल की बात तो ये है कि इतने सालों में जो किसी ने नहीं किया था वो रॉजर ने करके दिखाया था। और जैसे ही उन्होंने ये करके दिखाया, यानी उन्होंने फोर मिनट माइल चैलेंज को कंप्लीट किया, उसके ठीक छह हफ्ते बाद एक और एथलीट ने रॉजर बैनिस्टर से भी जल्दी इस चैलेंज को कंप्लीट किया और आने वाले 50 सालों में कुल 18 एथलीट्स ने इस चैलेंज को कंप्लीट किया और करंट रिकॉर्ड है 3 मिनट्स 43 सेकंड्स, जिसे आज होल्ड करते हैं हिचैम गुरूज, जो एक मोरक्को के एथलीट है। तो यही है पावर ऑफ बिलीव जो ऑथर हमें सिखाना चाहते थे कि जैसे ही लोगों को ये पता लग गया है कि फोर मिनट माइल पॉसिबल है, वैसे ही लोग उसे कंप्लीट करने लगे। इसीलिए ऑथर क्रिस ये कहते हैं कि लोग आजकल ये सोचते हैं कि उनके लिए अमीर बनना बहुत मुश्किल है क्योंकि वो अपने सिचुएशन एंड एनवायरनमेंट को ब्लेम करते हैं। ऑथर के अनुसार सभी में एक अनशेकेबल बिलीव होनी चाहिए कि हम करोड़पति बन सकते हैं और फाइनेंशियली सक्सेसफुल भी बन सकते हैं। इवन ऑथर के रिसर्च में ये पता लगा है कि जो लोग स्टार्टिंग से अपने ऊपर बिलीव रखा है उन्होंने ही फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस को अचीव किया है और अपनी और अपने परिवार की लाइफ को चेंज किया है। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि क्या आप में एक अनशेकेबल बिलीव है कि आप पैसों को अट्रैक्ट कर सकते हैं? क्या आपको लगता है कि आप करोड़पति बन सकते हैं आने वाले दस सालों में? कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर रिप्लाई करें, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि आप जरूर बनेंगे।
स्ट्रैटेजी नंबर टू है hard work and sacrifices are ladders of becoming rich यानी ऑथर के अनुसार आपकी लगन और आपकी त्याग ही पैसों को आकर्षित करती है आपकी ज़िंदगी में। हम लोगों में एक प्रॉब्लम यह है कि हम जब भी किसी अल्ट्रा रिच के बारे में बात करते हैं तो हम दो चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करते हैं। पहला ये कि ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा लकी है। दूसरा, उन्होंने कुछ साल हार्डवर्क किया है, उसके बाद सिर्फ़ वो इंजॉय ही कर रहे हैं अपने पैसों पर, यानी वो अब उतना काम नहीं करते हैं। पर ऑथर इन दोनों एजम्पशंस को रिजेक्ट करते हैं। अपने रिसर्च में ऑथर ने ये पाया है कि 79 परसेंट लोग सेल्फ मेड मिलियनियर थे, जिन्होंने अपने दम पर अमीर बने हैं, यानी उन सभी के फैमिली में वो पहले मिलियनियर बने थे। माइकल फेल्प्स जो आज तक के सबसे सक्सेसफुल ओलंपियन है, जिन्होंने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीती है, कुल अपने करियर में उन्होंने 28 मेडल्स जीती हैं, जिनमें से 23 gold, 3 silver and 2 bronze medals हैं। सारे एक्सपर्ट्स यही कहते हैं कि माइकल फेल्प्स की बॉडी बनी है स्विमिंग करने के लिए। यानी बाकी लोग ये मानते थे कि उनकी जेनेटिक्स ही मेजर रीजन है उनकी सक्सेस के लिए। लेकिन अगर आप माइकल फेल्प्स के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे तो वो दिन में छह से आठ घंटे स्विमिंग करते थे, हफ़्ते में छह दिन। साथ ही साथ वो हैवी लिफ्टिंग करते थे। उनकी न्यूट्रिशन एंड उनकी रेस्ट बहुत ही कमाल की थी। उनकी लाइफ ही एक ऐसी तरीके से डिज़ाइन किया गया था जिससे कि वो स्विमिंग में अपना बेस्ट दे सके। उन्होंने अपने कई सारे इंटरव्यू में ये कहा है कि जेनेटिक एडवांटेज आपको सिर्फ़ एक लेवल तक पहुँचा सकता है, लेकिन उसके बाद सिर्फ़ आपका हार्डवर्क है जो आपको एक सक्सेसफुल ओलंपियन बनाता है। उसी तरह हम मिलियनियर्स के बारे में सोचते हैं कि उन्होंने हार्डवर्क नहीं किया होगा या वो अभी हार्डवर्क नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये सच नहीं है। हमारे पास आज इन्फिनाइट नंबर ऑफ़ अपॉर्चुनिटी है जो पहले कभी भी नहीं थी। टैलेंट मैटर करता है, लेकिन hard work beats talent if talent doesn't hard work. एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोहित शर्मा हमारे इस करंट इंडियन कैप्टन, उनको एक टैलेंटेड क्रिकेटर कहा गया। तो इसके रिप्लाई में वो ये कहा कि जब आप मुझे टैलेंटेड क्रिकेटर कहते हो तो आप मेरी हार्ड वर्क को इग्नोर कर रहे हो, लेकिन मैं खुद को एक हार्ड वर्किंग क्रिकेटर कहता हूँ, ना कि टैलेंटेड। तो स्ट्रैटेजी नंबर टू में हमने ये सीखा कि हार्ड वर्क एंड सैक्रिफाइस बहुत ज्यादा जरूरी है अगर हमें फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस अचीव करना है तो। हार्ड वर्क यानी अपने काम में बेहतर होना, नेटवर्किंग पर ध्यान देना, डिफरेंट बुक्स पढ़ना, डिफरेंट कोर्सेज करना, अपने आप को एजुकेटेड एंड स्किल्ड बनाना। सैक्रिफाइस में आपको लेट नाइट पार्टीज या एक्सपेंसिव फोन्स या हर उस चीज को त्यागना होगा जिससे कि आपका टाइम का वैल्यू नहीं बढ़ता है। स्ट्रैटेजी नंबर थ्री है your school and college doesn't guarantee success, यानी आपका स्कूल एंड कॉलेज आपको सक्सेसफुल नहीं बनाता है। एक्चुअली पढ़ाई इंपॉर्टेंट है। ऑथर के रिसर्च में 88% millionaires के पास एटलीस्ट बैचलर्स की डिग्री थी। जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी ने एक रिसर्च किया जिसमें यह पता लगा है कि जो लोग एटलीस्ट बैचलर्स की पढ़ाई करते हैं वो लोग हाई स्कूल तक पढ़ने वाले से 74% ज्यादा पैसे कमाते हैं अपनी पूरी लाइफ में। हमारे इंडिया में टॉप इंस्टीट्यूट तो है, लेकिन उसमें बहुत कम बच्चे जा पाते हैं।
लेकिन क्या इसका ये मतलब है कि बाकी स्टूडेंट्स कुछ अचीव ही नहीं कर सकते? जी नहीं। ऑफ कोर्स मैं उन स्टूडेंट्स की हार्डवर्क को अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन सिर्फ स्कूल एंड कॉलेज आपकी लाइफ सेट नहीं करती है, बल्कि आपके पास जो भी अभी अवेलेबल रिसोर्सेस हैं एंड अपॉर्चुनिटीज हैं, उसे आप कैसे अपने लिए काम करते हो वो सबसे ज्यादा जरूरी है। ऑथर यूएस के स्टूडेंट्स को लोन लेने से मना करते हैं, लेकिन आप कह सकते हैं कि इंडिया का एजुकेशन तो सस्ता है, लेकिन ऐसा नहीं है। हर साल इंडिया का एजुकेशन की कॉस्ट बढ़ रही है। मे बी जो आज अभी ट्वेंटीज में है, कल जब वो पेरेंट्स बनेंगे, अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए उनको लोन लेना पड़ सकता है, बिकॉज एजुकेशन इतना कॉस्टली होने वाला है आने वाले समय में। ऑथर कहते हैं कि millionaires are normal people with normal jobs and what makes them different is their behaviour and mindset. यानी जरूरी नहीं है कि आपको अमीर बनने के लिए आपको सिर्फ ऐप ही बनानी पड़ेगी या फिर आपको कोई कार लॉन्च करना पड़ेगा, बल्कि आप एक नॉर्मल बिजनेस से भी काफी ज्यादा पैसे कमा सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप कितने स्किल्ड हो। तो स्टेप नंबर थ्री में हमने सीखा कि ब्रांडेड एजुकेशन सक्सेस की सीढ़ी नहीं है, बल्कि आपका एटीट्यूड एंड माइंडसेट डेफिनेटली है। स्ट्रैटेजी नंबर फोर है skill of taking your financial responsibility, यानी अपने फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना और इसकी जिम्मेदारी भी लेना। ऑथर कहते हैं कि जैसे ही हम एक जीपीएस में अपना लोकेशन सेट करते हैं तो हम बस उसी डायरेक्शन में चलने लगते हैं ऑटोमेटिकली, और चलते चलते हम सही डेस्टिनेशन पर भी पहुंच जाते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। इसीलिए Chris Hogan हम सभी को अपना नेटवर्थ कैलकुलेट करने के लिए कहते हैं। नेटवर्थ का मतलब है कि आपकी जो लाइबिलिटीज हैं उससे अपने एसेट को माइनस करना। फॉर एग्जाम्पल, आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन है एक करोड़ रुपए, आपकी सेविंग्स है दस लाख रुपए और आपने इन्वेस्ट कर रखा है डिफरेंट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जैसे stocks, bonds, PPF, insurance, almost तीस लाख रुपए तक आपकी एसेट है। तो कुल एक crore plus ten lakhs plus thirty lakhs यानी एक करोड़ फोर्टी लाख रुपीस आपका एसेट है। आपके ऊपर मे बी लोन है 25 लाख रुपीस का, तो कुल आपकी नेटवर्थ हुई वन करोड़ फिफ्टीन लाख रुपीस, क्योंकि हमने लाइबिलिटी को माइनस कर दिया एसेट से। अब ऑथर कहते हैं कि हमें अपना गोल डिसाइड करना होगा। मान लेते हैं कि आपका गोल है कि 35 की एज से पहले तक आपको 10 करोड़ रुपीस का नेटवर्थ बढ़ाना है, तो उसके लिए आपको क्या-क्या स्टेप्स लेने होंगे। सबसे पहले आपको अपनी इनकम बढ़ानी होगी। वो कैसे बढ़ाओगे आप? मे बी आप अपने बिजनेस पे नए प्रोडक्ट्स को लॉन्च करो या नए नीश बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें आप अपना नेटवर्थ कुछ सालों के लिए कम हो सकता है, क्योंकि बिजनेस कॉस्ट तो आपको ही देनी है। लेकिन जैसे ही आप एक्सपेंशन पर फोकस करेंगे और आपका प्रोडक्ट एंड सर्विस जेन्युइनली लोगों की लाइफ में चेंज ला रहा है, तो डेफिनेटली आप ग्रो करेंगे। दूसरा कॉन्सेप्ट जो ऑथर इस चैप्टर में इंट्रोड्यूस करते हैं वो है इंटेंशनल स्पेंडिंग की, जिसके बारे में हम डिटेल में समझने वाले हैं। ऑथर के स्टडी में ये पता चला है कि 94% millionaires अपने एक्सपेंस अपना इनकम से कम रखते हैं और सिर्फ इंपॉर्टेंट वाले चीजों पर ही अपने पैसे को वो इन्वेस्ट करते हैं जो उनके इनकम को और बढ़ाने में हेल्प करता है।
इसीलिए ऑथर कहते हैं कि हमें बजट में रहना सीखना होगा। नो मैटर आप अभी कितना कमा रहे हैं, उससे कम आपको स्पेंड करना होगा। हर मंथ आप पहले ये कैलकुलेट करिए कि आप कितने पैसे अप्रोक्सीमेटली आने वाले हैं और ये भी ट्रैक करिए किसी भी मोबाइल ऐप से कि आप कहां-कहां अपने पैसे खर्च करते हो। इससे ये होगा कि आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आप एक millionaire mindset को फॉलो कर रहे हो या नहीं। इस स्ट्रैटेजी में हमने सीखा कि अपना फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेना है और अपना नेटवर्थ भी कैलकुलेट करना है। देन आपको बजट में रहना सीखना पड़ेगा according to your life goals. Video के लास्ट सेक्शन में जाने से पहले मैं आपको कुकू एफएम ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ। कुकू एफएम इंडिया की लीडिंग ऑडियो पॉडकास्टिंग प्लेटफॉर्म है, जिनका मिशन है लोगों की लाइफ को ट्रांसफॉर्म करना अपने ऑडियो कंटेंट से। One of the best features Kuku FM app की ये है कि आप ऑडियो बुक्स रीजनल लैंग्वेज में सुन सकते हैं और अभी इंग्लिश एक बैरियर नहीं रहेगी कुछ भी सीखने के लिए। कुछ ऑडियो बुक जो मेरी फेवरेट है कुकू एफएम ऐप में वो है the science of getting rich, the psychology of money and rich dad poor dad. ये तीनों बुक्स मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि आप जरूर कुकू एफएम ऐप से इनको कंज्यूम करें। इनके प्रीमियम मेंबरशिप पूरे साल का कॉस्ट है थ्री नाइनटी नाइन रुपीज, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज करेंगे तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा पहले टू फिफ्टी यूजर्स के लिए। आपको बस बी पी फिफ्टी यानी BookPillow फिफ्टी कोड का यूज करना है पे करने से पहले। पूरे साल की मेंबरशिप आपको सिर्फ वन नाइनटी नाइन रुपीज में मिल जाएगी, जो प्रतिदिन एक रुपए से भी कम की कॉस्ट में है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप कुकू एफएम ऐप को जरूर डाउनलोड करिए और अपनी लाइफ को बेहतर करिए। स्ट्रैटेजी नंबर फाइव है consistency and smart goals helps millionaire to stay rich long term. Smart goals का मतलब है specific, measurable, achievable, relevant and time sensitive. Millionaires हमेशा स्पेसिफिक गोल बनाते हैं, यानी वो बिल्कुल क्लियर एंड प्रॉपरली डिजाइंड होते हैं। अनरियलिस्टिक गोल्स कभी-कभी बेवकूफी होती है। अगर आप अभी पच्चीस साल के हैं और आपकी मंथली इनकम तीस हजार रुपए है तो ये बहुत रेयर है कि आप नेक्स्ट ईयर आपकी इनकम एक करोड़ रुपए पर मंथ हो सकती है। लेकिन तीस हजार पर मंथ से पचास हजार पर मंथ पहुंचना काफी ज्यादा पॉसिबल है हर किसी के लिए। दूसरा है मेजरेबल, यानी आपके गोल्स के साथ कुछ नंबर्स जुड़ा होना चाहिए जिसे आप मेजर कर सको। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी कंपनी की रेवेन्यू इस साल रही ऑलमोस्ट फिफ्टी लैक्स, देन आपका गोल होना चाहिए नेक्स्ट ईयर सेवेंटी फाइव लैक्स का रेवेन्यू जनरेट करना। ऑथर के अनुसार और कई रिसर्च भी ये कहती है, जब भी आपके गोल के साथ एक नंबर जुड़ता है तो आप ज्यादा मोटिवेटेड फील करते हैं काम करने के लिए। तीसरा है अचीवेबल, जो मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया कि ऐसा स्पेसिफिक गोल होना चाहिए जिसे आप मेजर कर सको और जिसे पाना संभव भी है आपके लिए। यानी तीस हजार से तीन लाख होना मुश्किल है, लेकिन तीस हजार से पचास हजार होना काफी ज्यादा पॉसिबल है। चौथा है रेलेवेंट, यानी ऐसा गोल जो आपकी लाइफस्टाइल एंड पर्सनालिटी से मैच करे और टाइम सेंसिटिव का मतलब है कि आपके गोल पर एक डेडलाइन होना चाहिए, यानी मुझे 10 सालों में या 15 सालों में फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनना है। तो चलिए हम एक सैंपल स्मार्ट गोल बनाते हैं। राहुल एक कॉलेज ग्रेजुएट है जिसका स्मार्ट गोल ये है कि वो आने वाले कुछ महीनों में उसकी जॉब लग जाए, जहां से वो एटलीस्ट पचास हजार रुपए पर मंथ कमा सके। पचास हजार रुपए पर मंथ स्पेसिफिक है, इसे आप मेजर भी कर सकते हैं अपने गोल को मीट कर रहे हैं या नहीं। ये अचीवेबल भी है और ये राहुल के लिए रेलेवेंट भी है उसकी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, और फाइनली इसमें डेडलाइन भी है कुछ महीनों का। तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप मुझे अपना फाइनेंशियल स्मार्ट गोल जरूर लिखिए और आपके गोल्स बाकियों के लिए मोटिवेशन का काम करेगा। इसी तरीके से आप short term smart goals and long term smart goals बना सकते हैं। शॉर्ट टर्म मतलब जो एक साल से कम हो और जो लॉन्ग टर्म का मतलब जो एक साल से ज्यादा हो। लास्ट कॉन्सेप्ट है इस बुक का कंसिस्टेंसी के ऊपर, यानी कैसे अगर हम इन माइंडसेट को डेली यूज करें तो लॉन्ग टर्म में हम डेफिनेटली millionaire बन जाएंगे और हमें कोई भी रोक नहीं सकता। क्योंकि इमेजिन करिए कि आप इस सिचुएशन में है और आपका वो स्टार्टिंग लोकेशन है और आपका डेस्टिनेशन है FINANCIAL FREEDOM. देन आज से ही हमें जिन भी माइंडसेट के बारे में हमने आज सीखा है वो है आपकी गाड़ी, यानी आपकी कार, जो आपको हेल्प करेगा आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचने में। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप जरूर पहुंचेंगे। आप नहीं बल्कि मेरा जो गोल है इस चैनल को लेकर दस हजार लोगों को फाइनेंशियली फ्री बनने में हेल्प करूं, वो सारे लोग आने वाले पांच सालों में डेफिनेटली millionaire बनेंगे। तो समरी ऑफ द video है कि अगर आप चाहते हैं कि आपको फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस मिले तो सबसे पहले आपको अपनी हैबिट्स एंड माइंडसेट को अपग्रेड करना पड़ेगा, उन लोगों जैसे बनाना पड़ेगा जो ऑलरेडी सक्सेस अचीव कर चुके हैं। स्ट्रैटेजी नंबर वन है सेल्फ बिलीव, जिसमें हमने सीखा कि कैसे अपने ऊपर बिलीव रखें कि हम FINANCIAL FREEDOM अचीव कर सकते हैं। दूसरा स्ट्रैटेजी हमने सीखा हार्ड वर्क एंड सैक्रिफाइस के इंपॉर्टेंस के बारे में। तीसरा हमने सीखा कि आपके कॉलेज डिसाइड नहीं करती कि आप कितने अमीर होने वाले हो और आप हमेशा किसी भी सिचुएशन से अपना बेस्ट से बेस्ट देकर ग्रो कर सकते हैं। चौथा स्ट्रैटेजी में हमने सीखा फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, जिससे कि हम सही ट्रैक पर रहे। और आखिरी स्ट्रैटेजी में हमने स्मार्ट गोल्स एंड कंसिस्टेंसी के बारे में सीखा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आप ऐसे ही और personal finance book की समरी देखना चाहते हैं तो आप मेरा प्लेलिस्ट जिसका नाम है personal finance, उसके सारे वीडियोस चेक करिए और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक जरूर करिए और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए। तो मैं मिलूंगा आपसे एक और अमेजिंग book summary के साथ। तब तक के लिए कीप रीडिंग, कीप ग्रोइंग। और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जरूर कुकू एफएम एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और इनके प्रीमियम कंटेंट को कंज्यूम करिए।